नमस्कार, खुलासा में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ अनुष्का सिन्हा। खबर शेखपुरा से है। इस खबर में दबंगई की एक तस्वीर जो सीसीटीवी में कैद हुई है, उसकी हकीकत आपको दिखा रहे हैं। आप इस सीसीटीवी को देखिए, जरा गौर से देखिए कि दबंग कैसे एक छात्र की पिटाई करते हैं। और ये खबर आपको इसलिए दिखा रहे हैं कि पुलिस प्रशासन कार्रवाई करे और इस तरह की घटना पर रोक लगाए। देखिए शेखपुरा से चन्दन कुमार की ये रिपोर्ट।
इस वीडियो को गौर से देखिए कि कैसे आपसी गैंगवार में दबंगों ने एक छात्र को पहले नंगा कर दिया और उसके बाद उस छात्र को दौड़ा-दौड़ा कर पीटा। इस दौरान छात्र जान बचाने के लिए स्थानीय एक घर के साथ ही एक डॉक्टर के यहाँ शरण लेनी चाही, लेकिन उसे वहां भी शरण नहीं मिली। इस दौरान दबंगों ने शरण देने वाले के घर और डॉक्टर के साथ दुकान पर भी पथराव कर जमकर उत्पात मचाया। इतनी बड़ी घटना के बाद भी पुलिस को भनक नहीं हुई। जानकारी के मुताबिक मोकामा जिले का छात्र शुभम कुमार शेखपुरा में रहकर पढ़ाई करता है। शुक्रवार को वह बाइक से बाजार जा रहा था, जहां दबंगों ने उसे पकड़कर इस घटना को अंजाम दिया। इस बाबत स्थानीय लोगों ने बताया कि यह मामला दो गुटों के बीच चल रहे गैंगवार से जुड़ा हुआ और एक गुट दूसरे गुट के लोगों पर हमला करने की ताक में लगे रहते हैं। इसी को लेकर शुक्रवार की देर शाम इस घटना को अंजाम दिया गया है। दबंगों के भय से स्थानीय लोगों ने बीच बचाव की भी कोशिश नहीं की। हालांकि पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही एसपी दयाशंकर ने मामले की तहकीकात के लिए शेखपुरा पुलिस को घटनास्थल पर भेजा। उन्होंने कहा कि दबंगों की पहचान कर ली गई है और जल्द ही सभी दबंगों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। खुलासा के लिए श्रुति प्रिया के साथ शेखपुरा से चन्दन कुमार की रिपोर्ट।
हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल khulasa media को कीजिए सब्सक्राइब और नीचे दिए गए बेल आइकन को जरूर दबाएं। फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार।